नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, आप लोगों को याद होगा इस साल के शुरुआत में जनवरी में ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में एक रेफरेंडम करवाया था खालिस्तानियों ने, जिसमें काफी प्रो khalistan सपोर्टर्स आए थे और आके उन्होंने वोट किया था कि हाँ, हमको इंडिया से अलग करके पंजाब एक अलग देश बनाना है। अब जाहिर सी बात है, खुद रहते ऑस्ट्रेलिया में हैं और जो हमारे सिख भाई इंडिया में रहते हैं उनके लिए मुश्किलों का सामना पैदा करवाते हैं विदाउट केयरिंग उनके ऊपर क्या बीतती है। अब दोस्तों, इन्होंने ही अपने इस प्रकार के मंसूबों को आगे बढ़ाते हुए ऑस्ट्रेलिया में सिडनी में एक वापस से इसी प्रकार का रेफरेंडम करवाया था और जाहिर सी बात है उम्मीद थी कि वापस से लोग आएंगे काफी ज्यादा। लेकिन दोस्तों, इस बार ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने इस रेफरेंडम को कैंसिल करवा दिया है और इसके लिए कहा कि इस प्रकार के रेफरेंडम से लॉ एंड ऑर्डर की समस्या क्रिएट होती है तो इसको हम अलाउ नहीं करेंगे। दोस्तों, सिर्फ इतना ही नहीं, यहां पे आपको यह भी बताना चाहूंगा इस प्रकार के रेफरेंडम के, के पीछे जो संस्था है वो है Sikhs For Justice. ये भारत में बैंड ऑर्गेनाइजेशन है under unlawful activities prevention act. तो क्या ये टेरर ऑर्गेनाइजेशन है या फिर बैंड ऑर्गेनाइजेशन है, क्या लीगल अंतर है, वो भी आज की क्लास में हम देखने वाले हैं। दोस्तों, इसी के बारे में आगे बढ़ाऊं तो Sikhs For Justice के खिलाफ अब ऑस्ट्रेलिया में इन्वेस्टिगेशन भी शुरू हो गया है। तो दोस्तों, क्या है ये पूरी कहानी, आइए आज की क्लास में इसी पर चर्चा करते हैं। आप देख सकते हैं इसको काफी ज्यादा न्यूज में कवर किया जाया जा रहा है। इससे पहले आगे बढ़े दोस्तों, समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है आज, बस थोड़े देर में है। अगर आप अभी देख रहे हो तो सुबह साढ़े नौ बजे है, जिसमें जीएस है और ढाई बजे से सी सैट है। तो जल्दी से जाएं, एनरोल करें, use the code KC10, exact UPSC pattern, UPSC timing को फॉलो कर रहे हैं। अग्निपथ बैच भी हम स्टार्ट करने वाले हैं एक जून से, तो यूज the code KC10, केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में नौ सौ से अधिक घंटे लाइव क्लासेस के हैं, प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू है, टेस्ट सीरीज मिल रहा है आपको प्रीलिम्स के लिए भी, मेंस के लिए भी, मेंस मेंटरशिप है, इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है, ये सब कुछ आपको मिल रहा है केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में, यानी most comprehensive coverage for UPSC at most affordable price. तो दोस्तों, न्यूज में क्या है, न्यूज में है ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटीज ने प्रो khalistan इवेंट को कैंसिल करवा दिया है। कौन सा इवेंट है? तो दोस्तों इनका है प्रोपोगंडा रेफरेंडम इवेंट है, जो कि सिडनी के ब्लैकटाउन सिटी में करवाया जाना था। और इसी प्रकार का रेफरेंडम इन्होंने मेलबर्न में भी कराया था, आप यहाँ पे तस्वीर देख रहे हैं, और जनवरी में हुआ था इसी साल। और इसके बाद कहीं ना कहीं आप देखें तो प्रो khalistan वाले जो लोग आपको दिख रहे हैं तस्वीर में, और जो कि प्रो इंडिया पॉपुलेशन है जो ऑस्ट्रेलिया में रहती है, इन दोनों के बीच में भिड़ंत भी हुआ था। और इसके बाद कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो लॉ एंड ऑर्डर की समस्या हुई थी। तो उसी को ध्यान में रखते हुए जो ऑस्ट्रेलिया की अथॉरिटीज है उन्होंने कहा कि इसको हम अलाउ नहीं करेंगे और इसको कैंसिल करते हैं, क्योंकि इस प्रकार की चीजों से कंसर्न है स्टाफ मेंबर्स को, लोगों को, और जो काउंसिल जहां पे ये रेफरेंडम होना था उनके एसेट्स को, तो इसलिए इस प्रकार की चीजों को अलाउ नहीं करेंगे। इसके सिवा ये भी रिपोर्ट किया गया है कि न्यू साउथ वेल्स पुलिस Australian Security Intelligence Organisation, Australian Federal Police और Department of Foreign Affairs and Trade, इन सभी से कुछ इस प्रकार का डिसीजन लिया गया, इन सभी को इन्वॉल्व किया गया था और इन सब के बाद फैसला लिया गया है कि प्रो khalistan प्रोपेगेंडा इवेंट को ऑस्ट्रेलिया में जगह नहीं देनी है। यानी कि प्रॉपर जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज है, पुलिस है, साथ साथ फॉरेन अफेयर्स की जो डिपार्टमेंट है, उन सबसे बात करके इनके परमिशन को कैंसिल किया गया है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, आपको ये भी कहना चाहूंगा इसी से जुड़ा हुआ न्यूज है, प्रधानमंत्री मोदी जी जल्दी ऑस्ट्रेलिया भी विजिट करने वाले हैं और ऑस्ट्रेलिया विजिट करने के पहले उनसे ऑल, उन्होंने ऑलरेडी ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटीज को कहा था कि अभी रिसेंटली जो स्वामीनारायण मंदिर में जो डिफेस किया गया था मंदिर को और जो वैंडलिज्म के केसेस थे, जो तोड़फोड़ किया गया था मंदिर परिसर में, उन सब के लिए भी ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटी से जवाब मांगा गया था। तो जाहिर सी बात है इस प्रकार की चीजों को अगर वो फर्दर हवा देते हैं ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटीज, तो कहीं ना कहीं इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के रिश्तों में भी कहीं ना कहीं बाधाएं आती। तो कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया ने इन सबको ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया है। अब बात करते हैं Sikhs फॉर जस्टिस की। दोस्तों इन्वेस्टिगेशन ऑलरेडी अंडरवे है। Sikhs for Justice Private Limited जो कि विक्टोरिया में रजिस्टर्ड है, जो ऑस्ट्रेलिया में ये सारी चीजों को करा रहा है, तो इनके पीछे कहीं ना कहीं इन्वेस्टिगेशन इसीलिए हो रहा है क्योंकि कहा जा रहा है कि इनके पास जो पैसे इनके खाते में आ रहे हैं वो अनअकाउंटेड हैं। तो ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं? तो इस अनअकाउंटेड मनी ट्रेल को समझने के लिए भी एजेंसीज ऑलरेडी इन्वेस्टिगेट कर रही है Sikhs फॉर जस्टिस को। वैसे Sikhs फॉर जस्टिस की जो पेरेंट संस्था है वो कहाँ पे है? यूएस बेस्ड है दोस्तों, अमेरिका में है। और ये सेसेशनिस्ट ग्रुप है, यानी भारत से एक अलग देश बनाना चाहता है पंजाब को। और कहीं ना कहीं यहाँ पे जो आप देखें तो ये इस प्रकार से खालिस्तानी प्रोपेगेंडा को दुनिया भर में फैलाता है। हालांकि ये भूल जाते हैं जब भारत में जो हमारे सिख सोल्जर्स हैं, जो भारत की रक्षा करने के लिए चौबीसों घंटे बॉर्डर पर खड़े रहते हैं, जिस प्रकार से आज भी जब सिख पलटन आ जाती है तो किस प्रकार से दुश्मन के पसीने छूट जाते हैं, वो ये सब भूल जाते हैं और कहीं ना कहीं अपने प्रोपेगेंडा को रन करते हैं, क्योंकि ये कंफर्टेबली यूके में, यूएस में रहते हैं, इनके परिवार वाले यूके, यूएस, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं और अब ये भारत में जहर फैला रहे हैं। Sikhs फॉर जस्टिस के पीछे दोस्तों अगर हम देखें तो आईएसआई का हाथ भी है, ऐसा कहा जाता है। दोस्तों Sikhs फॉर जस्टिस आप देख सकते हैं, इसके जो फाउंडर हैं यहाँ पे अगर आप देखें तो गुरपतवंत सिंह पन्नू है, पन्नू नाम से फेमस है। आप देख सकते हैं ये जब प्रोपेगेंडा रचते हैं तो इस प्रकार से दिखते हैं और बाकी टाइम काफी ज्यादा वेस्टर्न सोफिस्टिकेटेड तरीके से अपना रूप बना के भी रहते हैं। दोस्तों जहां तक बात है Sikhs फॉर जस्टिस की अगर हम बात करें तो आपको बता देता हूं ये काफी टाइम से रेफरेंडम 2020 कैंपेन रन कर रहे हैं। ये प्रोपेगेंडा कैंपेन के पीछे Sikhs फॉर जस्टिस ही हैं और ये चाहते हैं भारत से पंजाब स्टेट को अलग करना।
अब दोस्तों जहां तक बात है Sikhs For Justice की, इनका क्या स्टेटस है भारत में आपको बता देता हूं। तो ये एक अनलॉफुल एसोसिएशन है। दोस्तों भारत में एक लॉ है, शायद आप लोगों ने सभी ने इसका नाम सुना होगा, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट। अब बहुत लोग कई बार Sikhs For Justice को टेरर ऑर्गेनाइजेशन कह देते हैं। तो दोस्तों बोलचाल की भाषा के लिए ठीक है, आप बोल लीजिए, लेकिन टेक्निकली दोनों में अंतर है। तो यूआपा के अंदर दोस्तों अगर आप देखें तो सेक्शन 3 है, जो यहां पे मैंने जिसको काट के यहां पे इसकी कटिंग लगा दी है, तो ये देख सकते हैं दोस्तों सेक्शन 3 कहता है कि कोई संस्था जो अनलॉफुल एसोसिएशन है, जो कि बैंड है, जो कि लॉफुली बनाई गई नहीं है, उस प्रकार की संस्था को अनलॉफुल कहेंगे। वैसी संस्था जो कि लॉ का पालन नहीं करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि ये संस्था कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर को तोड़फोड़ कर सकती है, लॉ को फॉलो नहीं करती है, तो that is an unlawful association. वही सेक्शन 35 अगर आप देखें तो ये कहता है कोई संस्था टेरर ऑर्गेनाइजेशन कहलाई जाई जा सकती है यदि वो यूआपा के फर्स्ट शेड्यूल में उसको लिस्ट कर दिया जाए। तो यहां पे आप देख सकते हैं दोस्तों ये वो संस्थाएं हैं जो कि यूआपा के फर्स्ट शेड्यूल में लिस्टेड है। यूआपा के फर्स्ट शेड्यूल में कहां से लिस्टेड है? सेक्शन 35 के द्वारा, जो फर्स्ट शेड्यूल में आ चुकी है, जिसमें बब्बर खालसा इंटरनेशनल है, खालसा कमांडो फोर्स है, khalistan जिंदाबाद फोर्स है, इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन है, इसके सिवा एलईटी है, आपको मालूम है, जेईएम है, जैश ए मोहम्मद है, हरकतुल मुजाहिदीन है, हिजबुल हिजबुल मुजाहिदीन है, दुनिया भर की चीजें आप सभी को मालूम है, पीपल पीपल लिबरेशन आर्मी है, है ना। फिर अगर आप देखें तो बहुत फेमस इसमें आपको ऑल त्रिपुरा टाइगर फोर्स देखने मिलेगा, लिट्टे देखने मिलेगा, फिर अगर आप देखें सिमी देखने मिलेगा। तो ये सारी संस्थाएं जो हैं आप देखें तो ये क्या है, टेरर ऑर्गेनाइजेशन है। वही कुछ संस्थाएं ऐसी हैं जो सेक्शन 3 में लिस्टेड हैं, ये क्या है, अनलॉफुल संस्थाएं हैं जो कि सेक्शन 3 ऑफ दी यूआपा में लिस्टेड हैं। तो इसमें भी आपको सिमी देखने मिल जाएगा। तो सिमी अगर आप देखेंगे आपको दोनों तरफ आ जाता है, student Islamic movement of India में भी, टेरर ऑर्गेनाइजेशन में भी है और साथ ही साथ यूआपा में भी लिस्टेड है। इसके सिवा आप देखें तो इसी में आपको Sikhs For Justice भी मिल जाता है जब आप नंबर 13 पर ध्यान दे तो। तो Sikhs For Justice आप देख सकते हैं दोस्तों, ये एक टेरर संस्था नहीं, कौन सी संस्था है, अनलॉफुल एक्टिविटी। अभी recently PFI, population popular front of India, और उसके जितने भी एफिलिएट्स हैं दुनिया भर के हैं, Rehab India Foundation, Campus Front of India, All India Imams Council, National Confederation of Human Rights Organisation और भी बहुत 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 सारी संस्थाएं हैं, उन सबको भी अनलॉफुल एक्टिविटीज के अंतर्गत अनलॉफुल एसोसिएशन में डिक्लेयर किया गया है। तो I hope अब आप समझ गए होंगे कि सिख फॉर जस्टिस क्या है, टेरर संस्था है या फिर अनलॉफुल संस्था है।
दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, बस थोड़े घंटे में कुछ ही देर में स्टार्ट होने वाला है, तो जल्दी से जाएं जाके एनरोल कर लें। इसके सिवा अग्निपथ बैच है जिसमें आपको प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू हर तरीके से हम तैयार कर रहे हैं। प्रीलिम्स के लिए और मेंस के लिए दोनों के लिए टेस्ट सीरीज भी रन कर रहे हैं। केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको अग्निपथ बैच में एनरोल हो सकते हैं आप। यूज the code KC10, एक जून से बैच स्टार्ट हो रहा है। इसके सिवा प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज आपको उपलब्ध करा रहे हैं केवल दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। मेंस टेस्ट सीरीज आपको उपलब्ध हो रहा है केवल दो हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में। हमारा टीम है PathFinder का, जो कि बहुत काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है, तो इनके एक्सपीरियंस का आप फायदा उठा सकते हैं। हिंदी बैच भी आपके लिए हम लेकर के आए हैं, आप देख सकते हैं पंद्रह जुलाई से हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है। मेक श्योर इसका आप फायदा उठाएं, पर्सपेक्टिव सीरीज देखें और हमें सारे हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें।